हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पेट दर्द को ठीक करने वाला एक बेस्ट मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम होता है dicyclomine hydrochloride and paracetamol. तो फ्रेंड्स, इसमें 10 टैबलेट रहता है। यह 48 रुपीज़ पड़ता है 10 टैबलेट को। इस टैबलेट के बारे में डिटेल्स आज हम बात करेंगे, क्या क्या इसका यूज होता है, डोज क्या होता है, साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, मोड ऑफ एक्शन काम कैसे करता है, सभी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसी तरह के जानकारी पाने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसका जो कंपोजिशन होता है, इसमें dicyclomine hydrochloride जो रहता है वो 20 mg रहता है और जो पैरासीटामोल रहता है वो 500 mg रहता है। तो यह दोनों मेडिसिन से मिलकर यह बनता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसको आप किस नाम से मेडिसिन स्टोर पे ख़रीद सकते हैं, इसका ब्रांड नेम क्या होता है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं cyclopam tablet के नाम से आप खरीद सकते हैं। यह बहुत ही अच्छा टैबलेट होता है, बहुत ही अच्छा ब्रांड होता है। यह आप खरीद सकते हैं कोलीमैक्स टैबलेट के नाम से, तो यह इसका ब्रांड नेम होता है। तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं इस टैबलेट के यूज के बारे में। जैसे कि हमने जाना था पेट दर्द को ठीक करने के लिए यूज में लाया जाता है, इसके अलावा और इसका क्या क्या यूज होता है बात करेंगे डिटेल से। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला जो यूज है पेट दर्द को ठीक करने के लिए दिया जाता है। आपके पेट में किसी भी तरह का दर्द हो रहा है, आपके पेट में किसी भी हिस्से में दर्द हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए दिया जाता है। जैसे कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, यह एक क्या होता है कि हमारा इंटेस्टाइन से जुड़ी हुई समस्या होता है। जब उसमें दर्द होता है तो उस टाइम यह टैबलेट को दिया जाता है पेशेंट को। और दिया जाता है किसी व्यक्ति को डायरिया लूज मोशन हुआ है, उसके वजह से पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, पेट में मरोड़ आ रहा है, तो उस टाइम यह टैबलेट को दिया जाता है। और एक इम्पोर्टेंट यूज होता है इसका पीरियड के टाइम जब बहुत ज़्यादा दर्द होता है, जो महिला सहन नहीं कर पाती हैं, तो उस टाइम यह cyclopam tablet को पेशेंट को दिया जाता है और यह सेफ होता है, पीरियड में कोई भी दिक्कत नहीं होता है। तो पीरियड के टाइम जब आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो तो आप इस टैबलेट को उस टाइम ले सकते हैं। तो इसके अलावा इसको दिया जाता है किसी व्यक्ति का सिर दर्द हो रहा है या जॉइंट में पेन हो रहा है या किसी प्रकार का इंजरी हो गया है, पेन हो रहा है, या बॉडी में किसी जगह पे पेन हो रहा है तो दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, इन सभी प्रकार का प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए यह टैबलेट को डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे इस टैबलेट के कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को साइड इफ़ेक्ट होता है तो उसको नोजिया वोमिटिंग हो सकता है, सिर में दर्द, सिर चकराना ऐसे लग सकता है, वीकनेस लगेगा, और पेशेंट को एसिडिटी, गैस की प्रॉब्लम हो सकता है। तो यह सब इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट होता है। इनमें से अगर कोई ही साइड इफ़ेक्ट होता है या इसके अलावा और कोई साइड इफ़ेक्ट होता है तो टैबलेट को यूज करना बंद करके अपने डॉक्टर को एक बार जाके ज़रूर से दिखाएं। तो फ्रेंड्स, वीडियो के आगे हम बात करेंगे डोज के बारे में, इसको कैसे खाया जाता है उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आपको नॉर्मल पेट दर्द हो रहा है तो आप एक टैबलेट खा सकते हैं। एक टैबलेट खाने से अगर आपका पेट दर्द जो है वो ठीक हो गया तो दूसरा टैबलेट खाने का ज़रूरत नहीं है। और अगर आपका जो पेट दर्द है वो बंद नहीं हो रहा है तो आप दिन में 2 से 3 बार खा सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम दिन में 3 बार खा सकते हैं, उससे ज़्यादा ना खाएं। बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो 3 बार खाएं, नहीं तो दिन में 2 बार आप खा सकते हैं। और यह टैबलेट को हमेशा खाना खाने के बाद ही दिया जाता है, खाली पेट में इसको कभी भी नहीं दिया जाता है, क्योंकि खाली पेट में देने से गैस की प्रॉब्लम, एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकता है, उसके वजह से खाना खाने के बाद ही दिया जाता है। और अगर किसी महिला को पीरियड के वजह से पेन हो रहा है तो वो एक टैबलेट ले सकती है खाना खाने के बाद। तो फ्रेंड्स, यह होता है एडल्ट डोज। यह 15 साल 17 साल से छोटे बच्चों को यह टैबलेट कभी भी ना दें। और एक चीज़, बिना डॉक्टर के सलाह यह टैबलेट को घर में यूज ना करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you for watching.